पिछले एपिसोड में सुवान जी सिंगुन के पीछे आकर खड़ा हो गया था और अब इस तरह से वो सब फाइट करने के लिए भी रेडी हो गया था। इसके बाद वो सिंगुन से कहता है कि फाइनली मैंने तुम्हें खोज लिया, जिस पर सिंगुन कहता है कि मुझे तो नहीं लगता कि मैं तुम्हें जानता हूँ। तब इस पर सुवान जी कहता है कि मेरे मास्टर डीमन रेस का सबसे पावरफुल आदमी है, लेकिन अगर इसके बाद भी तुम जाइंट पाइथन क्लैन को एक साथ में लाना चाहते हो तब इसके लिए तुम्हें मेरे मास्टर से मिलने के लिए तुम्हें मेरे साथ में चलना होगा, नहीं तो फिर तुम इसके बारे में भूल जाओ। तब इस पर सिंगुन सोचने लगता है कि अगर मैं सबसे ताकतवर डीमन के सामने चला गया तब इस तरह से तो मेरी सोल ट्रेवलिंग तुरंत ही एक्सपोज हो जाएगी। अब इसीलिए सिंगुन उससे कहता है ऐसा लगता है कि तुम एम्परर सुवान हो के डिसाइपल हो, जिसका वजह से मैंने कुल बनने के चक्कर में ऑर्डर का ध्यान नहीं दिया। तब इस पर सुवान जी कहता है कि यही तुम्हारा कुल बनना मुझे बहुत पसंद आया, लेकिन वैसे भी अब ह्यूमन रेस और डीमन रेस आपस में फाइट कर रहे हैं और इसीलिए मास्टर इसके लिए कभी भी अलाउ नहीं करेंगे। अब इतनी बात करने के बाद हम देखते हैं कि उसने अपने फॉर्मेशन को भी एक्टिवेट कर लिया था, जिसे देख मैंगसी कहती है कि ये फॉर्मेशन का यूज क्यों कर रहा है, जबकि ये तो पहले से ही हाफ एम्परर के रिल में प्रमोट हो चुका है। तभी सुवान जी फिर से कहने लगता है कि तुम मुझे फॉलो कर सकते हो क्योंकि मैं इनोसेंट लोगों को हर्ट नहीं करना चाहता। तभी छोटी लड़की पूछने लगती है कि अब हमें इसके बारे में क्या करना चाहिए, और वहीं हम देखते हैं कि सिंगुन अपने स्वॉर्ड का यूज करके इस पर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन हम देखते हैं कि सुवान जी ने इसके अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लिया था और इसीलिए सिंगुन अपने अटैक से इसका कुछ भी नहीं कर पाता। फिर सुवान जी कहता है कि मैं तुम्हारे लिए चीजों को मुश्किल नहीं बनाना चाहता, इसीलिए चलो मैं तुम्हें इसके लिए एक चांस देता हूँ और अगर तुमने मुझे हरा दिया तो मैं तुम्हें यहाँ से जाने दूंगा। मगर वहीं हम देखते हैं कि सिंगुन को इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती और इसीलिए वो भी इसे चैलेंज करने के लिए रेडी हो गया था। फिर वो कहता है कि मुझे फाइव एम्परर्स और नाइन लेवल्स भी नहीं ले जा सकते। तब इस पर सुवान जी कहता है कि मैं तुम्हारे एबिलिटी को टेस्ट करने के लिए अपने थंडर स्वॉर्ड का यूज करूंगा, और अब इस तरह से हम देखता है कि उसने अपने थंडर स्वॉर्ड को बाहर निकाल लिया था। मगर वहीं हम देखते हैं कि सिंगुन को अभी भी इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती, इसीलिए उसने भी अपने पावर को एक्टिवेट कर लिया था और अब इस तरह से इन दोनों के बीच में बहुत ही शानदार फाइट होने लगती है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि सिंगुन अपने अटैक से सुवान जी को नीचे गिरा देता है, जिस पर सुवान जी कहने लगता है कि मैं तो इस बात से काफी खुश हूँ क्योंकि आज तक मुझे किसी ने भी इतना शानदार टक्कर नहीं दिया था और अब इसीलिए मैं आखिर तक तुम्हारे साथ में फाइट करूंगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि सिंगुन भी इसके लिए रेडी हो गया था और वे फिर से आपस में फाइट करने लगते हैं। तभी इसे देख फैटियान कहने लगता है कि क्या हम इसी तरह से देखते रहेंगे और क्या हम इसमें अपने बॉस की हेल्प नहीं कर सकते। मगर तभी हम देखते हैं कि मेंगसी इसके लिए मना कर देती है और कहती है कि इसमें कोई भी जल्दीबाजी नहीं करेगा। वहीं उधर हम देखते हैं कि सुवान जी सिंगुन के ऊपर भारी पड़ने लगता है, जिस पर सिंगुन कहता है कि इसके पास में तो एम्परर लेवल वाला वेपन है और इसीलिए इसकी कॉम्बैट पावर फर्स्ट लेवल वाले एम्परर से कम नहीं है। मगर वहीं हम देखते हैं कि सुवान जी अभी भी इसे एक चांस देने के लिए रेडी था और कहता है कि तुम मेरे साथ मेरे मास्टर से मिलने के लिए चलो और मैं वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा। तब इस पर सिंगुन कहता है कि मैं तुम्हारे काइंडनेस के लिए तुम्हें thank you कहना चाहता हूँ, लेकिन मैं असल में किसी और के अंडर में काम नहीं कर सकता। तभी अचानक से हम देखते हैं कि कोई सिंगुन के ऊपर अटैक करने वाला होता है, लेकिन यह देखते ही सुवान जी तुरंत आकर इसे रोक लेता है। फिर हम देखते हैं कि ये भी असल में कोई डेविल होती है और सुवान जी से कहती है कि मैं तो असल में तुम्हारी हेल्प करना चाहती थी, लेकिन फिर भी तुमने मुझे क्यों रोक दिया। तब इस पर सुवान जी गुस्सा होते हुए कहता है कि हमारे फाइट के बीच में कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकता।
जिसके बाद हम देखते हैं कि वो डेविल सिंगुन को ऑफर करती है और कहती है कि ऐसा होगा कि मैं उसे मारने में तुम्हारी हेल्प करूं। लेकिन हम देखते हैं कि सिंगुन इसके लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं होता और फिर कहता है कि तुम तो अभी कुछ देर पहले मुझे मारना चाहती थी। तब इस पर वो डेविल कहती है कि मैं तुम्हारे लाइफ का यूज करके उसके नजदीक में जाना चाहती थी ताकि मैं उसे केवल एक ही अटैक में मार सकूं। तब इसकी ऐसी बात सुनकर सुवानजी उससे कहता है कि क्या तुम्हारे साथ में मेरी कोई दुश्मनी है? जिस पर वो डेविल कहती है कि तुम तो एम्परर हुओ के अंडर में एक जनरल हो और यही वजह है कि यहाँ पर ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि तुम्हें मारना चाहते हैं। तभी हम देखते हैं कि वो डेविल फिर से सिंगुन को ऑफर देने लगती है और कहती है कि मैं इसे मारने में तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ और केवल इसी तरह से तुम यहाँ से बचकर जा सकते हो। लेकिन इस पर सिंगुन कहता है कि तुम तो इतनी छोटी हो और इसीलिए तुम इसके लिए काबिल कैसे हो सकती हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके ईमानदारी से सुवानजी काफी खुश हो गया था और कहता है कि मैंने सच में तुम्हें मिस जज नहीं किया। मगर वहीं उधर हम देखते हैं कि वो डेविल इन पर गुस्सा हो गई थी और इसीलिए वो इन पर अटैक करने के लिए अपने पावर को एक्टिवेट करने लगती है। लेकिन वहीं हम देखते हैं कि सुवानजी को अभी भी इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती और वो अपने लोगों को इस पर अटैक करने के लिए भेज देता है। लेकिन हम देखते हैं कि इसके पॉइजन की वजह से कोई भी कुछ नहीं कर पाता और वे सभी असल में अब इसके कंट्रोल में हो जाते हैं। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि सुवानजी इतना आसानी से हार मानने वाला नहीं होता और कहता है कि तुम सभी तो मेरे लोग हो और इसीलिए कोई भी तुम्हें इतना आसानी से हर्ट नहीं कर सकता। लेकिन वहीं उधर हम देखते हैं कि उस डेविल को इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती और वो अपने पावर का यूज करके सिंगुन के लोगों को भी अपने कंट्रोल में कर लेती है। मगर वहीं हम देखते हैं कि लान अपने पावर से किसी तरह से उसे रोक रही थी और कहती है कि इसके ब्लैक फॉग में कोई बहुत ही अजीब पावर है और इसीलिए वो सिंगुन से कहती है कि तुम तुरंत यहाँ से चले जाओ। लेकिन इस पर सिंगुन कहता है कि मैंने तो तुम्हें बचाया भी नहीं और इसीलिए मैं यहाँ से कैसे जा सकता हूँ। तभी वो डेविल कहती है कि अगर सच में तुम अपने लोगों से इतना ही प्यार करते हो तो चलो मैं देखती हूँ कि अब तुम इसके बारे में क्या करते हो। और हम देखते हैं कि उसने इनको कंट्रोल करके सिंगुन के ऊपर अटैक करने के लिए भेज दिया था। लेकिन वहीं उधर हम देखते हैं कि सुवानजी भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो गया था और वो इसके लिए अपने थंडर पावर को एक्टिवेट करने लगता है। तभी हम देखते हैं कि वो डेविल इसके भी लोगों को अटैक करने के लिए भेज देती है, जहाँ पर कि सुवानजी ने अपना थंडर पावर से रोककर इनको नीचे गिरा दिया था। फिर वो सिंगुन से कहता है कि तुम इसके बारे में कोई चिंता ना करो क्योंकि मैंने केवल उनको झटका दिया है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि बियर डीमन सिंगुन पर अटैक करने के लिए आने लगते हैं, इसीलिए सिंगुन भी अपना स्वॉर्ड पावर का यूज करके इन पर अटैक कर देता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि फेटियान भी इस पर अटैक करने के लिए आ गया था, इसीलिए सिंगुन भी अपने आप को किसी तरह से इसका अटैक से बचाने लगता है और हम देखते हैं कि फेटियान इसका कुछ भी नहीं कर पाता। लेकिन इसी बीच हम देखते हैं कि वो अपना स्वॉर्ड का यूज करके इस पर अटैक कर देता है, जिसके बाद फेटियान कहने लगता है कि बॉस आप इसके लिए मुझे माफ कर दो। तब इसे देख सिंगुन सुवानजी से कहता है कि इनकी कॉन्शियसनेस अभी भी इनके पास में है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वे दोनों फिर से अपने पावर को यूज करने के लिए रेडी हो गए थे और इस तरह से वे अपने सारे लोगों को बेहोश कर देते हैं। तब इसे देखो डेविल कहती है कि तुम तो बोल रहे थे कि तुम अपने लोगों से बहुत ही प्यार करते हो, लेकिन मैंने ऐसा उम्मीद नहीं किया था कि तुम अपने लोगों के साथ में ऐसा करोगे।
लेकिन अब इसकी ऐसी बात सुनकर सिंगुन उसके ऊपर गुस्सा होने लगता है और कहता है कि तुम तो इनका सहारा लेकर इनके पीछे छुप रही थी, लेकिन क्या इसके बाद भी तुम्हें लगता है कि तुम्हें ऐसी बातें बोलनी चाहिए? लेकिन वहीं उधर हम देखते हैं कि सुवानजी भी इसके लिए बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया था और कहता है कि तुमने जो किया है तुम्हें उसकी कीमत जरूर चुकानी पड़ेगी। इसके बाद हम देखते हैं कि वो अपना थंडर पावर का यूज करके इस पर अटैक करता है, लेकिन फिर भी डेविल ने इसे बहुत ही आसानी से रोक लिया था और कहने लगती है कि फिर भी तुम्हारी ये पावर मेरे सोल लॉ के सामने कुछ भी नहीं है। तब इसके बारे में सुनकर वे दोनों पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं। लेकिन वहीं अब उधर हम देखते हैं कि डेविल अपने सोल ला वाले पावर का यूज करने के लिए रेडी हो गई थी और अब इस तरह से इन पर अटैक करने के लिए रेडी हो जाती है। लेकिन वहीं उधर हम देखते हैं कि सुवानजी और सिंगुन को भी इसके बारे में कोई चिंता नहीं होती और वे सीधे इस पर अटैक करने के लिए आने लगते हैं। मगर फिर भी हम देखते हैं कि सुवानजी इसके घोस्ट वाले पावर के सामने कुछ भी नहीं कर पाता और इसीलिए वो यहाँ पर बेहोश हो गया था। तभी वो डेविल सिंगुन से कहने लगती है कि तुम्हें इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे घोस्ट तुम्हें भी बहुत जल्द निकल जाएंगे और इसीलिए तुम भी यहाँ पर कुछ नहीं कर पाओगे। मगर तभी हम देखते हैं कि सिंगुन अपना सनफायर का यूज करने लगता है, इसीलिए वो डेविल इस बात से काफी हैरान हो गई थी और कहती है ये कैसे पॉसिबल है कि तुम सनफायर को कंट्रोल कर सकते हो। वहीं अब हम देखते हैं कि इसकी वजह से सुवानजी भी होश में आ गया था, जबकि वहीं उधर हम देखते हैं कि सिंगुन अपना सनफायर का यूज करने के लिए फिर से रेडी हो गया था और वो इसका यूज करके सीधे डेविल पर अटैक करने के लिए चला जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो डेविल इस बात से काफी डर गई थी और तुरंत अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भागती है। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि सिंगू ने अपने पावर से इसे बहुत ही आसानी से इंजर्ड कर दिया था और इसके बाद वे दोनों उससे पूछने लगता है कि तुम्हें किसने भेजा है। तब इस पर वो डेविल कहती है कि अगर तुम मुझे यहाँ से जाने दोगे तो फिर मैं तुम्हें इसके बारे में बता सकती हूँ। लेकिन ऐसा बोलते ही हम देखते हैं कि उसके बॉडी में कोई पावर जनरेट होने लगती है और इस तरह से इसकी बॉडी यहाँ पर डिस्ट्रॉय हो गई थी। लेकिन इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि वे सभी वहाँ से वापस आ गए थे और वे आपस में ड्रिंक करने लगते हैं। तभी सिंगुन सुवानजी से पूछता है कि क्या अभी भी तुम मुझे लेकर जाने वाले हो? लेकिन इस पर सुवानजी कहता है कि तुमने तो मुझे बचाया है, लेकिन क्या इसके बाद भी तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें धोखा दूंगा? तब इस पर सिंगुन उससे पूछता है कि फिर तुम अपने मास्टर को इसके बारे में कैसे एक्सप्लेन करोगे? तब इस पर सुवानजी कहता है कि अगर पीछे कोई सीन नहीं होता तो और भी अच्छा होता, क्योंकि डिमन रेस वाले बहुत ही हार्टलेस और अनग्रेटफुल हैं और इसीलिए मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि तुम इतने लॉयल हो। तभी सिंगुन उससे कहता है कि चीजों को करने का तुम्हारा तरीका डिमन रेस से पूरी तरह से अलग है और इसीलिए तुमने यहाँ पर सर्वाइव कैसे किया। जिसके बाद हम देखते हैं कि सुवानजी इस बात से काफी हंसने लगता है और फिर कहता है कि मैंने ऐसा उम्मीद नहीं किया था कि फाइट करते हुए हम एक दूसरे के बारे में इतने अच्छे से जान जाएंगे। और फिर हम देखते हैं कि वो इसे अपना नाम बताता है और फिर कहता है कि मैं तो तुम्हारा नाम भी नहीं जानता। तब हम देखते हैं कि सिंगुन भी इसे अपना नाम बता देता है और अब इस तरह से वे फिर से ड्रिंक करने लगते हैं। लेकिन अब हम देखते हैं कि सुवानजी यहाँ से जाने के लिए रेडी हो गया था और कहता है मैं उम्मीद करता हूँ कि जब हम अगली बार मिलेंगे तो अपने नेमी को एक साथ में मारेंगे और फिर इस तरह से हम ड्रिंक करेंगे। तब इस पर सिंगुन कहता है कि मैं भी ऐसा ही उम्मीद करता हूँ। तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट जरूर कर देना और अगर आप इसके अगले एपिसोड के लिए एक्साइटेड हो तो इसके बारे में जरूर बताना।